गौतमबुद्ध विश्व के दोस्रो सोरे उर्जा संचालित अंतरास्टी बिमान इस्तल हुने बहरोबाय उस्तित निर्माण संपन्न हुन लागेको घौतमबुत छेत्टी अंतरास्टी बिमान इस्तल विश्चु को दोस्रो पूण सोरे उर्जा संचालित बिमान इस्तल हुने भायेको छा। बहरोबाय उस्तित बिमान इस्तल विश्चु को दोस्रो पूण सोरे उर्जा संचालित प्रोडाली मा लाई जाना लागी एको हो। बाट संचालन गर्न प्रडाली इस्तापना गर्ने बारे अर्थमंत्रालय नेपाल नागरिक उड़एन प्राधिकरण नेपाल बिद्दुत प्राधिकरण सहित का निकाय हरु संग छालफल भायेको छा। स्रेश्टली भनेका छन। एसको प्राविदिकर अरु केई मडालीटी का विशेहरु तोय हुना बाकी छन। हामी छालफल को चरण मा छों। केई अद्देन बाकी छ। पूड सवरे उर्जा संचालन हुनुको मतलब विमान इस्तल का संपूड पक्षेका लागी आवसेक सवरे उर्जा सवरे फ्रणाली बाट प्राप्त गर्नु हो। एर ट्राफिक कंट्रोल, ब्यागेज क्लेम, धावन मार्ग कंट्रोल रूम, यात्रू टर्मिनल सहित बिमान इस्तल का सबई कक्षे अरुत था बिमान इस्तल बित्र संचालन हुने सबई खाले व्यावसाय समेत सवरे उर्जा बाट संचाली थुने हो। गौतमबुद्ध अंतराष्टे बिमान इस्तल का लागी सवरे उर्जा बाट दैनिक 10 मेगावर्ड उर्जा उत्पादन गर्ने लक्षे राखी एकुछ। अमेरिकी डलर लागत अनुमान गरियेको छा। गवरे उर्जा प्रणाली का लागी प्रदान गरिने आर्थिक सवरे उर्जा बिमान इस्तल निर्माड मा भहिराय को सवरे उर्जा उर्जा को विशय बाताबरन महित्री मात्रन बाइर परेटन परवर्दन संगपनी जोडिनी गरेको छा। परेटन मंत्रालाई सुरत का अनुसार यो विशय मा प्रदान मंत्री केपी सर्मा वलिले समेद चासु देखाय का छन। उनले अधिकारी हरु समक छे यू परियोजना को काम समय में अगी बडाउन निर्देशन दिये का छन। ततकालीन परेटन मंत्री रविंद्र अधिकारी को हेलिकाप्टर दुर्गाटनामा मिर्तु बाय पची सस्किर्ती परेटन तता नागरिक उड्ड़ाइन मंत्रालाई को जिमेवारी परदान मंत्री स्वेमले समाल दयाय का छन। गौतम बुद्दा अंत्राष्टि बिमानिस्तल परियोजना पर्मुक परवेश अधिकारी का अनुसार बिमानिस्तल संगा परसस्त उपयोगन भायेको जग्गाछा। सो खाली जग्गा सवरे प्रडाली इस्तापनेका लागी उपयोग गर्न सकीने अवस्ता चा। बिमान इस्तल संग 810 बिगा जग्गा छ अधिकारीले भनेका छन मंत्रालय प्रादी करणले निर्मार्ग निर्मार्ग काम संपन न भायेको छ हाल भायराय का काम ठेका को ICV-01 अंतरगत को सो कार्य अंतरगत धावन मार्ग टर्मिनल ववन ट्रैक्सी वे पारकिंग लगायत का कारी परदसन इबायक नेविगेशन फायर वेकल लगायत का काम समय माने संपन गरी सन 2019 माने विवान इस्तल संचालमा लेवने तयारी मा नेपाल उड़ेन प्रादी करण रहेको छ सन 2015 जनवरी पंद्र मा सिलेन्य संदा विमान इस्तल निर्माण को काम 2017 डिसेंबर मा निर्माण सकने लक्षे रहेको थियो ठेकका विवाद एबाम भारतिय नाका बंदी का कारण धीलो गरी निर्माण संपन हुन लागेको हो निर्माण संपन्न वैपाची विमान इस्तल 3000 मिटर लम्माई र 45 मिटर चोड़ाई को धावन मार्ग 1900 मिटर लम्माई र 23 मिटर चोड़ाई मा टेक्सी वे बनने छ विमान इस्तल अंतरगत 151179 बर्ग मिटर को टर्मिनल ववन्र व्यवस्तापकियर कांट्रोल टावर अपरेशन ववन्द्वी 1149 बर्ग मिटर को हुने छ गरारा टेलिविजर